तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको जेंट्स पजामे की कटिंग बताने वाले हैं। तो इस वीडियो को देखकर आप 20 कमर से लेकर 50 कमर तक pajama cutting करना सीख पाएंगे। तो बहुत ही स्पेशल तरीके से और बहुत आसानी से हमने आपको समझाया है इस वीडियो में। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखें, इसकी बिल्कुल भी ना करें, कट करके बिल्कुल भी ना देखें, क्योंकि बहुत ही इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियो होने वाला है। तो दोस्तों इससे पहले अगर आप वीडियो की भावनाओं में खो जाएं तो अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दें और साथ में लाइक भी करते चलें। तो दोस्तों मैं हूं अकील खान और आप देख रहे हैं akeel fashion designer. तो दोस्तों आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो न्यू बिगिनर्स होते हैं वो यही कहते हैं और उनसे ये मिस्टेक होती है। वो लोग ये कहते हैं कि pajama ऊपर को चढ़ता है, यानी मोहरी वाली साइड, ये वाली साइड जो होती है अंदर वाली साइड की सिलाई, तो ये ऊपर को चढ़ जाती है, इस तरीके से मोहरी चढ़ती है। तो ये वो ऊपर को क्यों चढ़ती है? हम लोग जब pajama cutting करते हैं तो ये वाला pajama cutting करते हैं, 2 इंच नेफे का आसन के लिए छोड़ते हैं। ज़्यादातर यही पजामा कट करते हैं लोग, जो लास्टिक के लिए नेफे के लिए 2 इंच यहाँ छोड़ देते हैं, बाकी यहाँ से यहाँ तक आसन का निशान लगाते हैं। तो उसमें क्या होता है, बैक उठाकर नहीं कट पाती है और इसी वजह से pajama ऊपर को चढ़ता है। तो आज हम आपको अलग तरीके से pajama cutting करने का तरीका बताएंगे। तो हमें नेफे के लिए ऊपर के लिए एक्स्ट्रा नहीं छोड़ना है, हमको नेफे के लिए कपड़ा अलग से लगाना होगा और उस पर हमारी बैक भी उठाकर कटिंग हो पाएगी तिरछे में। उससे क्या होगा, pajama ऊपर को नहीं चढ़ेगा। तो दोस्तों पजामे के लिए कपड़ा किस साइज़ के लिए कितना लगता है, अगर आप ये जानना चाहते हैं तो उस वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अगर आप पजामे की फुल सिलाई सीखना चाहते हैं उस वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अगर ये वाला pajama कैसे बनता है, इसकी स्टिचिंग कैसे की जाती है, इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप जाकर देख सकते हैं। और जो pajama cutting करने जा रहा हूँ इस वीडियो का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, क्योंकि इसकी सिलाई और इस पजामे की सिलाई अलग तरीके से होती है, दोनों के लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। हमको कपड़े को इस तरीके से फोल्ड कर लेना है, ठीक है। तो ये देखिए कपड़े की सीधी वाली साइड अंदर है और उल्टी वाली साइड बाहर है। अगर कपड़े में उल्टा सीधा है तो आप सीधी साइड अंदर रखें इस तरीके से और उल्टी साइड बाहर रखेंगे। ये देखिए हमने कपड़े की चौड़ाई में डबल कर लिया है, ये दोनों किनारे वाली साइडें हैं और ये फोल्ड वाली साइड है। ये देखिए चौड़ाई में डबल है कपड़ा, तो इस तरीके से हमने कपड़े को फोल्ड कर लेना है। ये देखिए करीब 2 इंच हटाएंगे यहाँ से इस तरीके से, ये देखिए। और उसके बाद हमको यहाँ से फंटी रखेंगे यहाँ से, और इस तरीके से आधा इंच, हाफ इंच यानी हमको तिरछा करके डाउन करना है। ये देखिए, ठीक है, इस तरीके से हमको डाउन कर देना है। उसके बाद अब हमें निशान लगाना है आसन का, ठीक है। डाउन किए तो यहाँ से इंची टेप इसी निशान से रखेंगे, हमको इंची टेप ऊपर एक्स्ट्रा बाहर नहीं निकालना है। जो हमने निशान लगाया है इस निशान से इंची टेप को रखेंगे। तो सबसे पहले हम आपको बताएंगे 20 कमर से लेकर अगर 26 इंच तक कमर है तो कितना रखना है। तो इस वीडियो को देखकर आप बच्चों से लेकर बड़ों तक हर साइज़ का pajama cutting करना सीख पाएंगे, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। तो बच्चों की कमर ज़्यादातर 20 इंच से शुरू होती है, ठीक है, 19-20 इंच से शुरू होती है।
तो अगर 20 इंच से लेकर 26 इंच तक अगर कमर, तो कमर का चौथाई भाग करेंगे, यानी कमर को 4 से डिवाइड करेंगे और जितना ही बनता है उस पर आपको 1 इंच और बढ़ाना है, 1 इंच ऐड करते हुए चलना है और उतना ही आसन का निशान लगाएंगे। जैसे मान लीजिए किसी की कमर 26 इंच है तो 26 को हम 4 से डिवाइड करेंगे, यानी चौथाई भाग करेंगे तो होता है 6.5 इंच, और 6.5 इंच में हमने 1 इंच और ऐड किया तो हो गया 7.5 इंच। तो हमने ये देखिए 7.5 इंच का निशान लगा दिया इस तरीके से। अभी आगे बढ़ते हैं। अब ये देखिए ये बात होगी 26 कमर तक। अब उसके बाद अब 26 कमर से लेकर अगर 34 इंच तक कमर है, जैसे कि 27 28 शुरू होती है इसके बाद, तो 34 कमर तक अगर कमर है तो आपको किस तरीके से ये निशान लगाना। अब यहाँ पर फॉर्मूला चेंज हो जाता है, ठीक है। तो आपको 4 से डिवाइड करना है, कमर का चौथाई भाग करना है। यहाँ पर मैं कमर के हिसाब से बता रहा हूँ, ये भी आप समझ लीजिए। तो कमर का चौथाई भाग करने के बाद जितना भी बनेगा 1.5 इंच ऐड कर देना है, यानी 1.5 इंच जोड़ लेना है, ठीक है। जितना भी बनेगा उतना ही निशान लगा देंगे। अब ये देखिए 34 इंच तक हो गया। 34 के बाद फार्मूला चेंज हो जाता है। अगर 34 इंच से लेकर 40 इंच तक कमर है तो आप 4 से डिवाइड करेंगे, कमर का चौथाई भाग करेंगे और जितना भी बनता है उस पर आपको 1 इंच और ऐड कर लेना है, 1 इंच 1 इंच और बढ़ा लेना है और उतना ही आप आसन का निशान लगा देंगे। अब ये देखिए यहाँ पर फार्मूला फिर चेंज हो जाता है। अब अगर 40 इंच से लेकर 44 इंच तक कमर है तो आप 4 से डिवाइड करेंगे और कमर का चौथाई भाग करेंगे और जितना भी बनेगा उस पर आपको हाफ इंच और ऐड कर लेना है, यानी आधा इंच और बढ़ा लेना है और जितना बनेगा उतना ही आप आसन का निशान लगाएंगे। अब फार्मूला फिर चेंज हो जाता है। अब 44 इंच से लेकर अगर 50 इंच तक कमर है तो कितना रखें, तो आपको कमर का चौथाई भाग करना है, कमर को 4 से डिवाइड करना है और जितना भी बनेगा उतना आसन का निशान लगा दें। इसको हम स्ट्रेट कर लेंगे इस तरीके से। तो ये देखिए हमने आसन का निशान लगा दिया है, ये आसन का हो गया। अब अभी हम आगे थाई का बताएंगे, थाई किस साइज़ के लिए कितनी रखनी है। तो यहाँ से जो हमने क्रॉस का मार्क लगाया था, क्रॉस तिरछा निशान लगाया था, तो यहाँ से इंची टेप को हम 1 इंच ऊपर निकाल देंगे, ठीक है। तो ये देखिए, तो इंची टेप को ऊपर निकाल दिया है। उसके बाद अब हम घुटने का निशान लगाएंगे। तो घुटने का निशान नॉर्मल साइज़ के लिए 18 या 19 इंच पर आता है। कुछ ज़्यादा लंबे लोग होते हैं तो उनका 20 इंच पर भी आता है। तो अब ये देखिए थोड़ा छोटा pajama है तो मैं यहाँ पर तकरीबन 16 इंच का घुटने का निशान लगाऊंगा। तो ये देखिए 16 इंच पर लगा दिया है मैंने। तो अब उसके बाद इंची टेप को अभी हम ऊपर रखा रहने देंगे ऐसे ही। अब उसके बाद हम लंबाई का निशान लगाएंगे। तो ये देखिए इस पजामे की लंबाई है 30 इंच, ठीक है, 30 इंच इसकी लंबाई है। तो हम यहाँ से 30 का निशान लगाएंगे। अब ये मोहरी हो गई, ठीक है, ये मोहरी वाली साइड है। तो अगर आप मोहरी पर सिलाई लगाना चाहते हैं तो आप 1.5 इंच से लेकर 2 इंच तक मार्जिन छोड़ सकते हैं, और अगर आप तुरपाई करना चाहते हैं तो 2.5 इंच से लेकर 3 इंच तक आप एक्स्ट्रा मार्जिन छोड़ सकते हैं। पर मैं इस पजामे पर सिलाई लगाऊंगा तो मैं तकरीबन इसका 1.5 इंच ही मार्जिन रखूँगा, ज़्यादा चौड़ा नहीं मोड़ना है मुझे। तो ये देखिए ये 30 इंच लंबाई। तो आप यहाँ पर कंफ्यूज ना हो, क्योंकि यहाँ पर हम 1.5 इंच का इलास्टिक भी लगाएंगे तो यहाँ पर आधा इंच सिलाई में चला जाएगा। तो यहाँ पर जो हमने 1 इंच कम करके लगाया है वो पैंट की लंबाई बिल्कुल फिक्स आएगी, ठीक है। ये देखें इनको हम।
तो ये देखिए ये आसन का निशान हो गया, ये घुटने का हो गया और ये लंबाई का हो गया, ठीक। अब ये देखिए ये किनारा जो है, इस किनारे को हम यहाँ से निशान लगाएंगे, किनारा छोड़कर आपको फिट में थाई का नाप लेना है। जो हमारी रान, जिसको हम रान कहते हैं, उसको हम थाई भी बोलते हैं। तो उस थाई का बिल्कुल फिट में नाप लेंगे, बिल्कुल ऊपर से, और जितना भी बनेगा, ठीक है, उस पर आपको 3 इंच यानी 3 इंच ऐड कर देना है। उसमें 3 इंच और जोड़ लेना है और उसका हाफ मार्क लगाएंगे। तो जैसे कि इसकी थाई 17 इंच है, ठीक है, तो 17 इंच में हमने 3 इंच ऐड किया तो हो गया 20 इंच, और 20 का हाफ हो गया 10 इंच, ठीक है, 10 इंच। तो ये देखिए हमने निशान लगा दिया है। अब ये तो मीडियम साइज़ के लिए, जो बिल्कुल मीडियम, ना ही ढीला पायजामा होगा इस साइज़ में, ना ही टाइट होगा, बिल्कुल सही आएगा। अब अगर आप थोड़ा लूज़ पहनना चाहते हैं, ढीला पहनना चाहते हैं, तो आप थाई का फिट में नाप लेने के बाद 4 इंच भी ऐड कर सकते हैं, और ज़्यादा ढीला पहनना चाहते हैं तो 5 इंच भी ऐड कर सकते हैं। तो इसकी 17 इंच थाई थी, 17 इंच में हमने 3 इंच तो हो गया 20 इंच, और 20 का हाफ होता है 10। तो ये देखिए 10 का निशान लगा दिया है, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक 10 इंच का निशान हो गया। अब उसके बाद यहाँ से यहाँ तक 1.5 इंच बैक लगाएंगे, यहाँ इस तरीके से, ठीक। तो यहाँ से यहाँ तक 1.5 इंच बैक कर दिया है हमने। तो ये देखिए इस तरीके से, तो हम इसको सीधा उठा देंगे इस निशान को। ये देखिए अगर बच्चों के लिए है तो यहाँ से यहाँ तक 1.25 इंच बैक करें, यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। उसके बाद ये देखिए यहाँ से ये देखिए गुलाई दे दी है हमने, ये देखिए इस तरीके से, ठीक है। तो अब ये गुलाई देखिए कितने इंच पर आ रही है, यहाँ से तिरछे में अगर देखेंगे तकरीबन 1 इंच पर गुलाई आ रही है। तो 0.75 इंच से लेकर 1 इंच तक इस तरीके से आप राउंड शेप बनाएंगे, ठीक है। अब हम मोहरी पर चलते हैं। तो ये देखिए आपको ध्यान रखना है कि जितनी थाई है, ठीक है। अब ये देखिए इसकी 20 इंच थाई है किनारा छोड़कर, तो ये 10 आ रहा है, तो 10 का हाफ करेंगे तो होता है 5 इंच, ठीक है। इस तरीके से भी आप देख सकते हैं, अगर आपको थोड़ी कन्फ्यूजन हो रही है तो आप इस तरीके से भी देख सकते हैं। इंची टेप को हाफ कर देंगे तो ये 5 इंच हो गया। तो अब यहाँ से हम किनारा छोड़कर यहाँ से 5 इंच का एक निशान लगाएंगे मोहरी पर। ये देखिए इसका मोहरी का भी नाप बताएंगे आपको। इसकी मोहरी 12 इंच है, ठीक है। आपको 12 को 4 से डिवाइड करना है तो कितना होता है 3 इंच, ठीक है। तो जितनी भी मोहरी है उसको 4 से डिवाइड कर लेंगे। जैसे 12 को हमने हाफ किया तो हो गया 6 इंच, और 6 का हाफ किया तो हो गया 3 इंच। तो ये देखिए हम इस निशान से 3 इंच इधर को रखेंगे, ये देखिए इस तरीके से यहाँ से यहाँ तक 3 ये रख दिया। उसके बाद यहाँ से यहाँ के लिए भी हम 3 इंच रखेंगे, ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए। तो ये टोटल हो गया 6 इंच, ठीक है। 12 इंच मोहरी है। तो अब हम यहाँ से लेकर यहाँ तक नापेंगे तो ये देखिए ये हो गया 6 इंच, तो ये 12 इंच मोहरी हो गई। अब देखिए समझने वाली चीज़ है, आपको ये समझ लेना है। अब क्या करेंगे, इस थाई वाले निशान को इस मोहरी वाले से मिलाएंगे। तो क्या करते हैं, बहुत सारे लोग इस निशान को लगा देते हैं, आप भी लगा सकते हैं। तो मैं आपको निशान लगा कर दिखा देता हूँ। ये देखिए इस निशान को लगाते हैं, एक ये लगाते हैं और एक निशान ये लगाते हैं, आसन वाले से मोहरी वाले को मिला देते हैं इस तरीके से, ठीक है। और इस यहीं से कटिंग करते हुए ले आते हैं, इस निशान से कटिंग कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ से कटिंग करते हुए लाते हैं, फिर यहाँ से इससे कटिंग कर देते हैं। तो आपको ये निशान नहीं लगाने, मैं आपको बताता हूँ क्या करना है। हम यहीं से रखेंगे बराबर से इस तरीके से, ठीक है। तो हम ये घुटने वाला निशान है, यहाँ पर एक चौक से मार्क कर देंगे। ये देखिए हमने ये कर देना है, हमें निशान ये वाले नहीं उठाना है, ये वाले अभी, तो अब ये देखिए एक ये इस तरीके से रखेंगे, यहाँ रखेंगे। तो अब हमें ये पूरा मार्क नहीं उठाना है यहाँ से यहाँ तक। अब हमें घुटने वाले इस पर ये देखिए एक मार्क लगा देना है इस तरीके से। तो अब ये एक चिन्ह ये वाला आया और एक चिन्ह ये आया, तो यहाँ से हम 2 सूत बैक करेंगे। ये देखिए 2 पॉइंट बैक करेंगे यहाँ से यहाँ के लिए और 2 पॉइंट यहाँ से बैक करेंगे, ठीक है। तो ये अंदर वाले निशान से अब क्या करना होगा, हमें अब रखेंगे फंटी हम। तो यहाँ आसन वाले से रख दी और ये देखिए तो हमने बैक किया है 2 पॉइंट, यहाँ से हमने इस तरीके से ये निशान मान्य होगा, ठीक है, अंदर वाला। अब एक यहाँ से रखेंगे और एक यहाँ से रखेंगे, जो हमने अंदर वाला निशान लगाया उससे हम शेप लगाएंगे। तो इससे बहुत अच्छी फिटिंग आती है दोस्तों। उसके बाद ये देखिए अंदर वाला निशान लग गए। अब हमें मिलाना है अंदर वाला जो हमने निशान लगाया यहाँ से यहाँ तक मोहरी वाले को अब मिलाएंगे, फट्टी बराबर से रख देंगे इस तरीके से यहाँ से। और ये देखिए दोस्तों, ठीक है। अब बाहर वाले निशान से कोई मतलब नहीं है हमें। उसके बाद ये अंदर वाले निशान से मिलाएंगे और मोहरी से मिलाएंगे इस तरीके से। तो अगर आपको अच्छी फिटिंग चाहिए तो आप इसी तरीके से निशान लगाएं। तो ये देखिए यहाँ से थोड़ा तिरछा करेंगे आपको 2 सूत करीब बाहर के लिए, और यहाँ भी थोड़ा तिरछा करेंगे। उसके बाद ये देखिए फट्टी को यहाँ से रखेंगे और ये थोड़ी सी ऊपर निकाल देंगे इस तरीके से। ये देखिए रखेंगे और इस तरीके से एक मार्क लगाएंगे, ये देखें इस तरीके से, ठीक है। ये इसका निशान लग गया है। अब हम इन निशान से कटिंग कर लेते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से हमको ये तिरछा निशान लगाया, इससे कटिंग कर ली हमने, ये देखिए।
तो दोस्तों अगर आप इस पजामे की सिलाई सीखना चाहते हैं तो उस वीडियो का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में है, तो वहां से आप जाकर इस पजामे की सिलाई सीख सकते हैं। तो दोस्तों ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी करें।
तो ये देखिए हमने फ्रंट पार्ट कट कर दिया है। उसके बाद अब हमें बैक पार्ट कटिंग करना है, यानी बैक पल्ला कट करेंगे। देखिए जहाँ से हमने इसका राउंड शेप बनाया है, यहाँ से ये देखिए जो हमने कटिंग की है फ्रंट की, यहीं से हम तकरीबन 1.5 इंच से लेकर 2 इंच तक रख सकते हैं यहाँ पर। ये देखिए आप 1.5 इंच भी रखेंगे फिर भी चलेगा। अगर आप थोड़ा फिटिंग पहनना चाहते हैं तो यहाँ से यहाँ तक 1.5 इंच रख दीजिए, या थोड़ा लूज पहनना चाहते हैं तो यहाँ से यहाँ तक 2 इंच रख दीजिए, ठीक है। तो ये देखिए हमने जो आसन की कटिंग की है तो हम यहाँ से भी निशान लगा लेते हैं इस तरीके से। ये देखें इसके सेंटर में निशान लगा दिया है हमने। अब उसके बाद ये देखिए इस मार्क को हम थोड़ा सीधा कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से हम ऊपर तक ले जाएंगे। देखिए अब हमें क्रॉस कितना करना है, ये देखिए यहाँ से हम बैक उठाकर कटिंग करेंगे। तो मैं यहाँ से तकरीबन 1.5 इंच बैक उठा रहा हूँ क्योंकि ये नॉर्मल साइज़ का छोटा pajama है। अगर जैसे छोटे बच्चों का pajama है तो यहाँ से यहाँ तक 1 इंच बैक उठाएं, और थोड़े बड़े बच्चे हैं तो यहाँ से यहाँ तक 1.5 इंच उठाएं, और मीडियम साइज़ का pajama है, बड़ा pajama है तो आप यहाँ से यहाँ तक 2 इंच उठाएंगे, और हैवी साइज़ का मोटे लोगों का pajama है तो आप यहाँ से यहाँ तक तकरीबन 2.5 इंच बैक उठाएंगे। ये देखिए यहाँ से यहाँ तक इसको क्रॉस को मिला देंगे, ये देखिए इस तरीके से। ये देखिए तो हमने यहाँ से बराबर करते हुए यहाँ से इसको बैक को उठा दिया है। और उसके बाद ये देखिए यहाँ से हम राउंड शेप बनाएंगे इस तरीके जो हमने सीधा मार्क किया था। ये देखिए आसन वाली साइड से इस तरीके से। तो यहाँ से भी देख लीजिए आप, ये देखिए 1.25 इंच से लेकर 1.5 इंच तक आ रहा है यहाँ से यहाँ तक। देखिए जो हमने घुटने का निशान लगाया था इसको भी मिलाएंगे यहाँ से, ठीक है। उसके बाद ये देखिए मोहरी का निशान है तो इसको भी हम इसको स्ट्रेट कर लेंगे इस तरीके से।
ये देखिए। तो दोस्तों अब इस बैक की बात कर लेते हैं, यहाँ से यहाँ तक ये बैक कितनी रखें।
तो दोस्तों यहाँ पर बात हो रही है बैक बढ़ाकर कितनी रखें। तो बच्चों के लिए 2 इंच बैक बढ़ाकर रखेंगे और जो नॉर्मल साइज़ का मीडियम pajama होता है तो उसके लिए आप 2.5 इंच यानी 2.5 इंच बैक बढ़ाकर रखेंगे। और जो मोटे लोग होते हैं हैवी साइज़ के लिए अगर pajama है तो आप 3 इंच बैक बढ़ाकर रखें।
मोहरी के लिए यहाँ से यहाँ तक आपको 1.5 इंच रखना है। ये देखिए हमने 1.5 इंच रख दिया है एक्स्ट्रा बढ़ाकर, ये देखिए, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक 1.5 इंच बढ़ाकर रख दिया है। और इस साइज़ के पजामे के लिए मैंने बैक 2.5 इंच बढ़ाकर रखी है। देखिए ये फिर से समझ लें। अब हम यहाँ से जो फंटी रखते हैं नॉर्मल साइज, नॉर्मल क्या होता है, लोग यहीं से इसका निशान लगा देते हैं, कटिंग कर देते हैं। अगर आपको अच्छी फिटिंग अच्छा शेप चाहिए तो यहाँ से मोहरी वाले निशान से और थाई से जो हम निशान उठाते हैं, ये निशान नहीं उठाना है हमें। फट्टी को रखकर जो हमने घुटने का निशान लगाया था यहाँ से हमको चौक से एक मार्क कर देना है, ये देखिए, ठीक है। उसके बाद 2 सूत पीछे को लगाएंगे, ये देखिए 2 पॉइंट पीछे को लगाने के बाद अब हम रखेंगे आसन वाले निशान से इस तरीके से यहाँ से, और ये देखिए अब हम उठाएंगे इसको इस तरीके से, ठीक है। उसके बाद अब हम मोहरी वाले से मिला देंगे, फंटी को इस तरीके से रखेंगे, ये देखें ऊपर को निकाल लेंगे इस तरीके से। ये देखिए अब ये परफेक्ट बढ़िया शेप में ये आपकी पैंट आएगी बिल्कुल। उसके बाद अब हमें इसकी कटिंग कर लेंगे। अभी मैं आपको लास्ट में बताऊंगा पॉकेट के लिए कितना निशान लगाना है आपको और किस साइज़ के लिए पॉकेट कितना लंबा और कितना चौड़ा कटिंग करेंगे। तो इस पजामे को कट कर देते हैं यहाँ।
तो दोस्तों अगर आप ये जानना चाहते हैं इस पजामे की सिलाई कैसे की जाती है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, और जो दूसरे तरीके से पजामे की कटिंग और सिलाई की जाती है तो उस वीडियो का लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन में दिया है। जो पजामे का नेफा हम उसी में छोड़ते हैं तो उसकी सिलाई और तरीके से की जाती है और इसकी सिलाई और तरीके से की जाती है। तो दोनों तरीके की सिलाई की वीडियो हमने नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, तो वहाँ से आप जाकर देख सकते हैं दोस्तों।
तो ये pajama हमारा कट चुका है। तो अब बात कर लेते हैं इसके पॉकेट कितने रखें। तो हमें एक निशान लगाना है यहाँ से यहाँ तक 1.5 इंच, ठीक है, 1.5 इंच। ये देखिए 1.5 इंच का निशान लगा दिया यहाँ से यहाँ तक। अब उसके बाद पॉकेट का मुंह कि बच्चों के लिए आप 4 इंच से लेकर 4.5 इंच तक मुंह रखेंगे और बड़े पजामे के लिए 5.5 से लेकर 6 इंच तक इसका मुंह रखेंगे, ठीक है। तो मैं इसके लिए 5 इंच रख रहा हूँ। इसका पॉकेट का जो मुँह रहेगा तो हम फ्रंट पल्लों पर इस तरीके से कट लगा लेंगे। ये देखिए ये कट लगा लेंगे तो ये हमारा पॉकेट रहेगा, ठीक है। ये देखिए इस तरीके से ये हमारा पॉकेट।
तो आप जान लेते हैं जो अंदर से हम पॉकेट के लिए कपड़ा लगाएंगे उसकी चौड़ाई कितनी होनी चाहिए और लंबाई कितनी होनी चाहिए।
तो ये देखिए कपड़े को डबल में ले लेना है इस तरीके से। तो ये देखिए डबल में लेने तो इसको 4 फोल्ड में कर लेना है इस तरीके से। ये देखिए इस तरीके से। तो ये भी आपको कमर के हिसाब से रखनी है। तो जैसे कि जितनी भी कमर है उसका चौथाई भाग करेंगे, 4 से डिवाइड करेंगे और उस पर आपको 1.5 इंच माइनस कर देना है, यानी 1.5 इंच माइनस कर देना है, यानी 1.5 इंच कम कर देना है। तो जैसे कि अगर 36 इंच कमर है तो 36 को जब आप 4 से डिवाइड करेंगे तो होता है 9 यानी 9 इंच। जब आपने 9 इंच में 1.5 इंच माइनस किया, कम किया, तो वो तब बचा 7.5 इंच। तो आपको 7.5 इंच पॉकेट रख लेना है। इस तरीके से निशान लगाएंगे। अब ये देखिए तो आप यहाँ से ये देखिए इसकी चौड़ाई 7.5 इंच रखेंगे इस तरीके से। अब बात आती है लंबाई की, तो बड़े पजामों में आप के लिए आप 13 इंच से लेकर 14 इंच तक पॉकेट रख सकते हैं, 13.5 भी रख सकते हैं। उसके बाद यहाँ से हम तकरीबन 1-1.5 इंच का निशान लगाएंगे, 1.5 1.75 इंच का, और यहाँ से
इस तरीके से इसको हम कट करेंगे। ये देखिए इस तरीके से कट कर देना है। उसके बाद ये देखिए, अगर आप ये चीज़ समझ लीजिए, ये देखिए यहाँ पर अगर 7.5 है तो आप यहाँ पर 7 इंच, यहाँ पर थोड़ा और कम कर दीजिए, ठीक है। टोटल ये जितना भी आप, मैंने आपको मेजरमेंट बताया उसके हिसाब से जितना भी बना, यहाँ पर ये देखिए 7.5 है तो यहाँ पर हम आधा इंच और कम कर देंगे, 7 कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से। और ये देखिए फिर एक निशान लगाएंगे यहाँ से हम इस तरीके से, ये देखिए, और इसको हम कट। तो अगर आपको हमारा वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। तो ये हमारा पॉकेट कट गया। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिख कर बताएं, और आप कोई भी राय देना चाहते हो तो अपनी राय भी दें। Thanks for watching video.